हलो दोस्तों आगे यह बिहार पुलिस की नई भर्ती जिसका इंतिजार कर रहे थे सभी भाई बिसबरी से तो अब इंतिजार खत्म हो गया बिहार पुलिस की नई भर्ती आगे है विज्यापत संख्या एक दोजर तेस जिसमें पदो की संख्या 21301 कामें टोटल पोस्ट सबसे अच्छी बात की आए वह इस वीडियो में आपको बता हूँ है जो एक्जाम का लेवल है वो डाउन कर दिया गया है CSBC कहां से क्या पूछती है कुछ पता नहीं चलता था टफ एक्जाम होता था है ना लगता था पहां से आ कहां से आरे प्रश्ण लेग़र िस बार ऐसा नहीं होगा जो एक्जाम में प्रश्ण पूछे जाएंगे वो हलके रहेंगे क्योंकि डाउन कर दिया गया है एक्जाम का लेवल, 10th लेवल पर प्राशन आएंगे, मैं आपको official notice दिखाते। साथ नंबर में देखेंगे, पार्टिक्राम, लिखित परिच्छा का स्थर, विहाग विद्याले परिच्छा समीते की, यानि जितने भी प्राशन आएंगे इस बार विहाग प्रिच्छा में, इसमें 10 भी अस्थर के प्राशन पूछे जाएंगे, 10th लेवल के प्राशन पूछे जाएंगे, परिच्छा में कौन-कौन से विसे से आएंगे, तो हिंदी, अंग्रेजी, गनीत, समाजिक बिज्ञान है ना, बिज्ञान और समाजिक मामले से संबंदि प्राशन पूछे जाने वादे हैं इस प्रिच्छा में, टोटल 100 प्राशन होंगे, एक नंबर का एक प्राशन होगा, नेगिटिव मार्किंग नहीं होगी, और एक्जाम को कौलिफाई करने के लिए, एक्जाम को पास करन के लिए कम से कम आपको 30 नंबर लाने होंगे, तभी आप परिक्षा में पास होंगे, और सारी परिक्षा जो है वो दे पाएंगे, तो पास होने के लिए आपको 30 अंग चाहिए, जब आपके 30 अंग से आप नंबर आएंगे, तो ही आप फिजिकल में एंट्री कर पाएंगे तो इस भरती की सबसे अच्छी बात यही है कि इस बार जो परिक्षा में प्रस्ण आएंगे वो 10th लेवल पर आएंगे है ना 10th के अधार पे ही प्रस्ण पुछे जाएंगे रिटन एक्जाम में दो घंटे का एक्जाम होगा नेगेटिव मार्किंग है नहीं बहुत अच्छी अपोर्शनिटी है है ना और जो रिटन एक्जाम कौलिफाइ करेगा वही फीजिकल डे पाएगा और फिर आपकी मेरिट बनने वाली है तो इसी तरह की अभी भरती से रिलेटिड और भी आपको लेना तकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए भरती से रिलेटिड आपको आगे भी अपडेट मिलता रहेगा तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो